नमस्कार दोस्तों, <clears throat> मैं विमलेश गौतम और आप देखें ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ और ये कहानी उस टाइम की है जब भगवान Buddha अजातशत्रु के यहाँ पर ठहरे हुए थे, सम्राट अजातशत्रु। दोस्तों, ये कहानी यहाँ पर इम्पोर्टेंट है, इसलिए मैं शेयर कर रहा हूँ। मैं दोस्तों, जैसे आपको पता है कि Buddha ने जो भी उपदेश दिए, उन उपदेश में एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि बैलेंस होना है और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि सत्य को और किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं पड़ती है। और ये चीज़ उसी टाइम पर कहा गया है, तीन चीज़ें कभी नहीं छुपती हैं, सत्य, सूरज और चंद्रमा। अगर इनके ऊपर कुछ छाया आती है तो कुछ समय के लिए आती है और बाकी इनका ओरिजिनल रूप बाद में ज़रूर आता है। तो यहाँ पर पॉइंट ये है कि जब वो वहाँ ठहरे थे तो उससे पहले कुछ लोगों ने ऐसा प्लान किया था, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे थे जो अंधविश्वास और कर्म कर्मकांड से अपने आ, मतलब उनका एक यही व्यवसाय था, अंधविश्वास कर्मकांड, जिससे उनके व्यवसाय के ऊपर असर पड़ गया था, क्योंकि Buddha ने सत्य को सीधा प्रेजेंट किया, जिसकी वजह से काफ़ी लोगों को ये चीज़ अच्छी नहीं लगी। तो इसलिए उन्होंने षड्यंत्र रचा कि कैसे भी करके इनको हम डाउन करते हैं, नीचा करते हैं। अब देखा वो क्या करते हैं, अच्छा वो तो शील की बात करते हैं, शीला, अरे ये तो बहुत अच्छी बात है, इसको कौन विरोध कर सकता है। वो क्या करते हैं, वो पारमिता के ऊपर बोलते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें उन्होंने पूरी प्रोसेस के बारे में, उनके जो उपदेश के बारे में पूरा सुना तो कहीं पर भी कोई कमी नहीं निकल पाए। तो सोचा एक काम करते हैं, इनको बदनाम करने का एक दूसरा तरीका है नारी। तो उन्होंने एक महिला जिसका नाम था Cinca Manvika, उसको तैयार किया और उससे शुरुआती दौर में मीन्स लगभग ये मान लीजिए कि एक दो महीने के लिए वो एक, एक महीने तक कंटिन्यू, एक डेढ़ महीने तक वो जो Buddha जहाँ पर ठहरते थे कुटिया के आसपास में श्रृंगार करके घूमती थी और बाद में एक प्रकार से वहाँ ऐसा बिहेव करती थी जैसे वो यहाँ रुकी हो, और ऐसा करके उन्होंने लगभग नौ महीने निकाल दिए, आठ महीने, ठीक है। और उसके बाद में भरी सभा में जो इनके साथ में लोग थे वो सब लोग एक बार वहाँ जाते हैं और Buddha के ऊपर लाछन लगाते हैं कि <clears throat> हे ऋषि, तुमने मेरे साथ में जो अन्याय किया, अब मेरे होने वाले पुत्र या पुत्री का क्या होगा। तो ये चीज़ सुन के दरबार के सब लोग एक प्रकार से अचंभित रह जाते हैं। अचंभित क्यों रह जाते हैं? क्योंकि Buddha जो सबको ज्ञान देते हैं और उनके ऊपर ऐसा कोई लांछन लगाए, ऐसा लांछन जो कि सोचने में भी काफ़ी लोग ऐसे होंगे जो बीच में डगमग भी हो सकते हैं, अरे Buddha जैसे व्यक्ति के ऊपर कोई लांछन लगा सकता, हो सकता सच्चाई हो, ठीक है। तो यहाँ पर जब ये बात वहाँ पर पहुँची, Buddha वहाँ पर बैठे थे, उन्होंने मुस्कुराया और कहा, बेटी सच्चाई क्या है वो तुम्हें पता है और हमें पता है।
जैसा ऐसा, जैसे Buddha ने ये कहा, उसके बाद वो महिला घबरा गई। घबरा गई तो उसने पेट पर जो कपड़ा बांधा था वो गिर गया। जब गिर गया तो पूरे दरबार के लोग ये बोलने लगे कि ये दुष्ट नारी है, इसने Buddha जैसे महात्मा के ऊपर लांछन लगाया, इसको मृत्यु दंड मिलना चाहिए। Buddha मुस्कुराए और बोले, ये नारी ये अज्ञानी है, इसको ज्ञान नहीं है, इसलिए वो जो वो कर रही थी उसको पता नहीं था कि क्या कर रही है, इसलिए उसने ऐसा किया, इसको मौका मिलना चाहिए अच्छा काम करने के लिए। बाद में वो महिला भिक्षुणी बनी, Cinca Manvika। दोस्तों पॉइंट ये है कि जब भी कोई चीज़ होती है तो उस पॉइंट में उसमें विरोधी लोग ज़रूर होते हैं। अभी अगर हम अपनी बात करते हैं, हमारी ट्रिपल बी की बात करते हैं, ट्रिपल बी इतने लंबे समय से काम कर रही है और बहुत अच्छे से काम कर रही है। कई लोगों को, सैकड़ों हज़ारों लोगों को हमने बाहर भेजा, बहुत अच्छे तरीके से भेजा। यहाँ पर इंडिया के अंदर, इंडिया से बाहर जो भी हमने लोगों को हेल्प किया जॉब में, उसमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं, ख़ासतौर से एजेंट्स लोग, जो हमारे ऑफिस में आए बी टू बी के लिए बात की, लेकिन हम लोग इसमें एग्रीड नहीं हुए। तो कुछ लोगों को ऐसा लगता, तो कभी-कभी वो इस चीज़ के ऊपर कमेंट्स भी करते हैं या फिर कभी डिफेम करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि कोई भी इंडिया में कोई भी इंसान, ये मैं इसको कॉन्फिडेंटली और ओपन बोलता हूँ मैं इस चीज़ को, इंडिया में कोई भी कैंडिडेट इस चीज़ को कभी साबित कर दे कि ट्रिपल बी के प्रोसेस में कहीं पर भी खोट है, ठीक है। और उसके लिए आपको ये अच्छे से पता होगा कि हमने Seminars के कितने प्लान किए, कितने Seminars ऑर्गेनाइज किए, और जितने लोग उन Seminars में आए सभी को उनके सवाल का आंसर मिला। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आप अगर जो दिमाग में सवाल लाएंगे उसका आंसर ज़रूर मिलेगा। अब यहाँ पर क्या होता है, प्रॉब्लम्स कहाँ पे आती है कि जो लोग मैच्योरिटी के साथ में प्लानिंग नहीं करते हैं उनको बाद में फील हो, जैसे हो सकता है कभी इक्का दुक्का लोगों को ऐसा फील हो सकता है कि नहीं मेरे साथ में गलत हुआ। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, कोई भी प्रोफाइल जिसका हम वीडियो डालते हैं, वीडियो में एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए मैं आपको एक छोटा उदाहरण देना चाह-, चाहता हूँ मैं। जैसे मान लीजिए एक पोजीशन निकली है एच आर एग्जीक्यूटिव, ठीक है। अब उस प्रोफाइल के लिए कुछ लोग ऐसे होंगे जो लोग चाहेंगे, जो फ्रेशर होंगे, जिन्होंने एम बी ए किया या ग्रेजुएशन किया, वो अप्लाई करेंगे। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो थोड़ा एक्सपीरियंस होगा फिर अप्लाई करेंगे। कुछ लोग ऐसे होंगे जो ऑलरेडी एच आर के रूप में ही काम कर रहे होंगे। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो असिस्टेंट एचआर के रूप में काम कर रहे होंगे। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो बिल्कुल ट्रेनिंग के रूप में काम कर रहे होंगे। कुछ ऐसे भी होंगे जो सीनियर एचआर के रूप में काम कर रहे होंगे। लेकिन सबका उद्देश्य अलग-अलग होता है। लेकिन कंपनी किसी को हायर करेगी तो सिर्फ वैसे व्यक्ति को हायर करेगी जो एलिजिबल होगा।
राइट पर्सन राइट पोजीशन के लिए, राइट टाइम के लिए। अब यहाँ पर कई लोग ऐसे होते हैं जो कि हमारे इस जर्नी में कई लोग ऐसे मिले जिनके अंदर एक्चुअली बहुत बड़े-बड़े सपने होते हैं और सपने ऐसे होते हैं कि उनको बाहर जाना है, ख़ासतौर से उन किसी की शादी अटकी होती है तो बाहर जाएंगे, उनकी शादी जल्दी हो जाएगी, अच्छे से हो जाएगी। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका ये उदाहरण आए हैं, ये रियल, ये ऐसा खुद का अनुभव है, ऐसा कई लोगों की ऐसी कहानी सुनी जो कि एक्चुअली अपने रिश्तेदारों में इंप्रेशन जमाने के लिए गए हैं, ठीक है। कुछ लोग ऐसे हैं जो फ्रेंड सर्कल में इंप्रेशन जमाने के लिए गए हैं, कुछ लोग अपने गली मोहल्ले में इंप्रेशन जमाने के लिए गए हैं। और उसके बाद में जैसे मान लीजिए कोई अगर कंस्ट्रक्शन वर्कर का काम है या फिर किसी में फैक्ट्री वर्कर का काम है या फिर मशरूम वर्कर का काम है, कहीं पर भी कोई भी अगर वर्कर का काम है जो कि उन्होंने कभी किया नहीं हो और वहाँ पर गए तो ऑब्वियसली फिट नहीं हो पाएंगे, कंफर्टेबल फील नहीं होगा। कंफर्टेबल फील नहीं होगा तो खुद को दोष नहीं देंगे कि नहीं मैं इस चीज़ में फिट नहीं था, मुझे सीखना चाहिए, बिल्कुल नहीं। कई लोग ऐसे होते हैं जो क्या बोले, वो भी अज्ञानी टाइप के लोग होते हैं। अज्ञानी टाइप के कैसे होते हैं, वो ये चीज़ को नहीं देखते हैं कि ये जैसे अगर मैं कंस्ट्रक्शन वर्कर के लिए मैं खुद एग्री हुआ तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद की है कि वो काम हमें करना होगा और एम्प्लॉयर किसी के ऊपर दया नहीं करेगा। एम्प्लॉयर का कंसर्न होगा आपको सैलरी चाहिए, आप काम कीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पर जितने लोगों को हमने भेजा उसमें से अगर एक दो परसेंट लोगों को कहीं कोई परेशानी हुई तो उनके खुद के वजह से हुई है। कोई अगर ऐसा प्रूफ नहीं कर सकता है कि कहीं पर भी किसी भी वजह से जो हमारी प्रोसेस में जो हमने कमिट किया, जैसे अगर हमने कोई वीज़ा के ऊपर कमिट किया तो वो जेन्युइन डॉक्यूमेंट्स होगा। ट्रिपल बी की तरफ से कभी भी किसी को कोई फेक डॉक्यूमेंट्स नहीं मिलता, क्योंकि ये हम खुद गाइड करते हैं। आपको एक चीज़ बताऊं, ट्रिपल बी का फुल फॉर्म आपने कई बार नाम सुना है, triple B overseas, triple B man power solution, ये जो आपने नाम सुने, सुने हुए हैं, जो ट्रिपल बी शब्द है अगर आप उसको देखेंगे तो इसकी पवित्रता आपको समझ में आ जाएगी। ट्रिपल बी का मतलब है बेनेवोलेंट भारत भुवन। बेनेवोलेंट मतलब उदारवादी, कोई एक ऐसी जगह जहां उदारवादी लोग रहते हो इंडिया के अंदर, इंडिया के अंदर एक ऐसी जगह जो जहां पर उदारवादी लोग रहते हैं। अगर किसी कंपनी का नाम इतना पवित्र है, इतनी अच्छी भावना के साथ में है, तो वहाँ पर उदारता होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों अगर इसी चीज़ को देखेंगे तो कभी भी, ये मैं ओपनली बोलता हूँ, इसमें कोई वैसी बात नहीं है, ये ओपनली है कि कोई भी व्यक्ति इंडिया में किसी भी कोने से हो, किसी भी स्टेट से हो, अगर किसी को फील होता है कि ये प्रोसेस में ये कमी है, वो ऑफिस आके उसको क्लियर कर सकते हैं और उनको हंड्रेड परसेंट जवाब मिलेगा, हंड्रेड परसेंट सेटिस्फेक्शन के साथ में। हाँ, सेटिस्फाइड होना ना होना वो बंदे के ऊपर होता है, बट जो आंसर है आंसर डेफिनेटली मिलेगा, क्योंकि जो प्रोसेस रहती है वो ऑथेंटिक रहती है और एग्रीमेंट के बेस पे होती है, लीगल टर्म्स के साथ में होती है। अब यहाँ पर कई लोग बोलते हैं कि इसमें आप <clears throat> एग्रीमेंट करते हो, एग्रीमेंट करके तो आप हमें प्रोसेस में रोक लेते हो। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ बताऊँ, एक होती है कंपनी और एक होता है एक इंडिविजुअली कैंडिडेट। अब कंपनी कहीं नहीं जा सकती है अगर वो लीगल कंपनी है और जिसका विजन क्लियर है, जो लॉन्ग टाइम काम करने वाला है, वो कंपनी कभी भी नहीं जा सकती है। क्यों? क्योंकि उसका सबसे बड़ा रीज़न है कंपनी में नाम बनाना बहुत मुश्किल होता है और उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कंपनी में कई सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। जैसे अकाउंट डिपार्टमेंट एक प्रॉपर तरीके से रहता है, कोई बंदा पार्टिकुलर इस चीज़ को हैंडल करता है, लीगल डिपार्टमेंट होता है, मार्केटिंग का एक अलग डिपार्टमेंट होता है, पीआर का अलग डिपार्टमेंट, जैसे जैसे कंपनी ग्रो करती है उनके डिपार्टमेंट्स होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि उस चीज़ को प्रोटेक्ट करके लॉन्ग टाइम के लिए करते हैं। तो यहाँ पर अगर कोई कंपनी का फॉल्ट होगा, कंपनी उसको सॉल्व जरूर करेगी और मैनेजमेंट उसके लिए काम करेगा। अगर कोई छोटा मोटा एजेंट काम करे, उनका हो सकता है कि चलो अभी यहाँ काम करेगा अभी वहाँ पर, लेकिन अगर कोई बड़े मिशन के साथ में काम कर रहा हो तो उसके लिए सबसे पहले अपनी कंपनी को स्ट्रांग बनाना होता है। तो यहाँ पर इंडिविजुअल व्यक्ति की अगर जैसे कंपनी की बात करें तो कंपनी अपने पॉइंट पर हंड्रेड परसेंट खरी उतरेगी। क्यों? कंपनी के ऊपर कितनी चीज़ों का रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जैसे गवर्नमेंट की तरफ से रजिस्ट्रेशन होते हैं, ठीक है, जीएसटी का होता है, ठीक है, टैक्सेशन का होता है, ठीक है, क्लाइंट के साथ में जो बिल्डिंग जो रिलेशन बनाना होता है, नए बिजनेस लाना होता है, इन सभी में कंपनी की रेपुटेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो कंपनी अपने ऊपर पूरा पूरा फोकस करती है और कोई भी कंपनी इंडिया में या वर्ल्ड में कोई भी कंपनी जानबूझ के कभी गलती नहीं करेगी, हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है। कोई भी कंपनी अपनी तरफ से लूज पॉइंट नहीं छोड़ेगी। तो यहाँ पर कैंडिडेट की बात करूँ, कैंडिडेट का मैं आपको ऑलरेडी पहले कई लोगों के नाम गिना, नाम नहीं मतलब काउंटिंग गिना चुका हूँ मैं कि पहले 2022 से पहले 18 लोगों के माध्यम से, 18 लोगों की वजह से मुझे पूरे पूरे 6 लाख का नुकसान हुआ था। मीन्स कोई कभी 5000 छोड़ के चला गया, 25,000 छोड़ के चला गया, बाद में वो नहीं दिया, ठीक है। और 2022 के अंदर तीन लोगों का साढ़े तीन लाख रुपए मेरा रुक गया, साढ़े तीन लाख रुपए, तीन लाख तीस हज़ार, sorry, three lakh thirty thousand rupee मेरा 2022 के अंदर रुका। क्यों? इंडिविजुअल है, व्यक्ति है, कोई कैंडिडेट है, वो क्या, उनको ऊपर क्या कर सकते हैं, कौन जाएगा वहाँ पे, अलग-अलग स्टेट के लोग हैं। तो पॉइंट ये है कि अगर कोई क्वेश्चन उठाए, क्वेश्चन उठाने से बेहतर है कहीं पर भी आप ऑफिस आके इस चीज़ को उठाओ ना। अगर आपको लगता है किसी को भी कि ये पॉइंट ऐसा है, और Seminars में कोई भी व्यक्ति अगर किसी को ट्रिपल बी में अप्लाई करना है या ट्रिपल बी से बाहर कहीं पर भी अप्लाई करना है, अगर आपको ये समझना है कि प्रोसेस ऑथेंटिक होना चाहिए, जेन्युइन होना चाहिए, तो उसके लिए आपको नॉलेज लेना होगा। अपने देश में एक सबसे बड़ी कमी क्या है, वो ये है कि लोग अज्ञानी हैं और अज्ञानता कंटिन्यू रखना चाहते हैं। अज्ञानी हैं ये सबको पता है, लेकिन अज्ञानता को कंटिन्यू रखना चाहते हैं। और सेमिनार को ऑर्गेनाइज करने का सबसे बड़ा उद्देश्य यही है कि अज्ञानी लोगों को ज्ञान दिया जाए, नॉलेज दिया जाए। नॉलेज मिलेगा तभी वो अच्छे से प्लानिंग कर पाएंगे। दोस्तों सेमिनार हमारे पास में फालतू टाइम नहीं है, हमारे पास में फालतू पैसा भी नहीं है, हमारे पास में बहुत सारे काम हैं जिनके ऊपर हमें फोकस करना है, लेकिन फिर भी हम लोग सेमिनार ऑर्गेनाइज क्यों कर रहे हैं? क्योंकि सिर्फ जानकारी के लिए कोई बंदा आंध्रा से बड़ोदरा नहीं आ सकता है, कोई बंदा कर्नाटक कर्नाटका से बड़ोदरा नहीं आ सकता है, हर व्यक्ति नहीं आ सकता। कुछ लोग आ सकते हैं जो एक्चुअली बहुत ज़्यादा सिंसियर होंगे, जिनको बहुत जल्दी अप्लाई करना है, वो लोग आ सकते हैं, लेकिन सबके सब सौ में से सौ लोग तो नहीं आ सकते हैं। इसलिए अगर सेमिनार उनके नियर बाई लोकेशन में होगा तो उसका लाभ उनको मिलेगा। और अभी जैसे मान लीजिए सौ लोगों में से अगर पचास लोगों ने अटेंड किया तो पचास में से पचास को लाभ मिलेगा, लेकिन अगर सौ लोगों में से पाँच लोग ऑफिस आए तो फिर नाइन्टी फाइव को लाभ नहीं मिलेगा। इसलिए सेमिनार का प्लान किया जा रहा है कि सेमिनार दूर दूर लोकेशन में होंगे और उस नियर बाई लोकेशन में कोई भी इंसान जा सकता है। दोस्तों, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, विदेश में आप दो साल, पाँच साल, दस साल या फिर अपना करियर वहाँ बनाना चाहते हैं, सेटल होना चाहते हैं, तो ये आपकी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप थोड़ा समय अपने नॉलेज के ऊपर ज़रूर लगाएं। एक बार प्रॉपर नॉलेज लेंगे तो ये आपके लिए लाभदायक होगा। और ट्रिपल बी <clears throat> जो सेमिनार ऑर्गेनाइज कर रही है वो आपके लिए डेफिनेटली गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं कि आप ट्रिपल बी में अप्लाई करो या ना करो, बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं है। लेकिन आप अगर सेमिनार अटेंड करते हो तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपको कहाँ कैसे अप्लाई करना है, ऑथेंटिक प्रोसेस क्या होती है, जेन्युइन प्रोसेस कैसे होती है, फ्रॉड को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, उसको डीपली हम लोग एक्सप्लेन करते हैं। और ये सिर्फ सेमिनार में ही पॉसिबल हो सकता है, या तो ऑफिस में कोई वन टू वन करके पूछे या फिर सेमिनार में। इसको वीडियो के माध्यम से हम अपडेट नहीं कर सकते हैं। तो जो लोग भी अगर बाहर जाना चाहते हैं, जिनको लगता है कि उनको नॉलेज की आवश्यकता है, वो पहले सेमिनार अटेंड करें, या बेटर होगा एक बार ऑफिस आए, सेमिनार भी हो जाएगा, ऑफिस विजिट भी हो जाएगा, दोनों काम हो जाएंगे। लेकिन अगर किसी के पास में इतना समय नहीं है तो वो अपने नियर बाई लोकेशन में जो भी सेमिनार होने वाला है उसके बारे में वो बात कर सकते हैं। दोस्तों, जो भी मैंने इस वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्मेशन दी, एक बार उसको डीपली सोचें तो आपको आइडिया लग जाएगा कि नॉलेज कितना ज़रूरी है। एक प्रकार से अगर आपको खुद पता चल जाए कि आपको बाहर जाना है तो क्राइटेरिया आपको फॉलो करना है और आप उसमें एलिजिबल हैं, प्लान कर सकते हैं। और कोई भी चीज़ के लिए जो भी क्राइटेरिया होता है, जो प्रोसेस होती है, उसको प्रॉपर फॉलो करना होता है। अगर आप ट्रिपल बी के माध्यम से आपने अप्लाई किया तो ट्रिपल बी के जो गाइडलाइंस होते हैं उसको आपको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। और ख़ास तौर से जो हम एग्रीमेंट करते हैं, एग्रीमेंट एक्चुअली दोनों पार्टी के लिए रहता है, दोनों पार्टी को प्रॉपर तरीके से प्रोटेक्ट करने के लिए होता है, प्रोसेस स्मूथ हो जाती है, ट्रांसपेरेंसी आती है इसमें। और यहाँ पर जैसे अगर सपोज कीजिए जो प्रोसेस है, प्रोसेस के ऊपर अगर जैसे कुछ चीज़ें हैं जिनके ऊपर ऑब्वियसली किसी व्यक्ति या किसी कंपनी का कंट्रोल नहीं होता, जैसे वी एफ एस ग्लोबल, अभी इसमें अपॉइंटमेंट्स नहीं है तो उस, उतना वेट करना सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। अगर कोविड आया था, कोविड में किसी के कोई रिस्पॉन्स मीन्स कंट्रोल नहीं था तो ऑब्वियसली वो सबको बियर करना पड़ता। वैसे ही अगर कहीं पर कोई चीज़ चल रही है, हर चीज़ का अलग अलग अपडेट होता है। जैसे कोई यूएस के लिए अप्लाई करता है, यूएस के लिए कभी दस महीने, बारह महीने, सवा साल, डेढ़ साल भी लग जाता है। लोग वेट करते हैं, क्यों? क्योंकि उनको पता है कि प्रोसेस में टाइम लगता है। वैसे ही यूरोप के लिए टाइम लगता है।
कभी कभी पाँच छः महीने में हो जाता है, कभी कभी सात आठ महीने में हो जाता है, कभी कभी और भी ज़्यादा लग जाता है, डिपेंड करता है प्रोसेस के ऊपर। और उसमें से खास तौर से एम्बेसी का जो वर्कलोड कितना है, वीएफएस के अपॉइंटमेंट की क्या पॉसिबिलिटी चल रही है, इन सब के ऊपर रहता है। तो कोई भी कैंडिडेट, ये दोबारा बोलता हूँ आपको, कोई भी कैंडिडेट इंडिया में किसी भी स्टेट का हो, किसी भी डिस्ट्रिक्ट का हो, अगर उसको ऐसा फील होता है कि ये सवाल ट्रिपल बी से पूछना है तो डेफिनेटली वो ट्रिपल बी ऑफिस विजिट कर सकते हैं, या फिर आप मेरी ईमेल पर भी ये सवाल भेज सकते हैं, आपको उसको उसका प्रॉपर आंसर आपको मिल जाएगा। वैसे ईमेल कम्युनिकेशन वन वे होता है, तो वन वे में कभी वो चीज़ आपको नहीं मिल सकती है जो एक्चुअल होती है, क्योंकि कई चीज़ें ऐसी होती हैं अगर आपको कोई चीज़ कहा जाए उसका आपको मीनिंग अलग सेंस में मिलेगा। जैसे मैं आपको बताता हूँ, अभी मान लीजिए अभी इस टाइम पर एक समय आने वाला कि प्याज महंगा हो जाएगा। प्याज महंगा होने के कितनी असर पड़ते हैं मैं आपको बताता हूँ। मैं पहला, एक व्यक्ति प्याज नहीं खाता और वो प्याज नहीं खाएगा तो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर वो पब्लिकली किसी को बोलेगा कि मैं प्याज नहीं खाता हूँ तो लोग सोचेंगे महंगा है इसलिए नहीं खाता है। एक व्यक्ति वो होगा जिसको प्याज खाना तो पसंद है लेकिन सब्जी में डालना नहीं, अलग से खाना पसंद है, तो हो सकता है क्वांटिटी थोड़ी कम लेता हो। एक व्यक्ति ऐसा हो जिसको जितना मिर्च मसाला चाहिए उतना डालेगा, तो उसमें एक प्याज के जो गट होता है उसकी जगह दो या तीन डालेंगे। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो <clears throat> मतलब कहने का मतलब ये कि एक ही सेंटेंस का अलग-अलग मीनिंग होता है, और वो चीज़ के लिए जब तक face to face two way communication नहीं होगा तब तक आपको उसका आंसर नहीं मिल पाएगा। तो बेटर ये रहेगा कि आप या तो ऑफिस विजिट करें या फिर सेमिनार अटेंड करें। और सेमिनार का लिंक मैं एक बार दोबारा इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगा। वैसे अभी काफ़ी लोगों के एनरोलमेंट हो चुके हैं, एक बार थोड़ा तभी ठीक हो जाए, गलत ख़राब है क्योंकि सेमिनार में बोलना पड़ता है और इसीलिए बीच में कुछ वीडियो भी अपलोड नहीं की है। तो जैसे भी ठीक लगेगा हम अनाउंस करेंगे। और शुरू में इस महीने अगस्त के अंदर हमारा <coughs> टारगेट है कि लगभग कम से कम चार पांच जगह तो सेमिनार होना चाहिए और उसका लाभ लोगों को मिलना चाहिए। सेमिनार में आने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग अपने सवाल ज़रूर नोट करके लाएं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटे वाला ऑप्शन जरूर दबाएं जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।